To study with King. Hello friends, welcome to study with King production YouTube channel. दोस्तों, आज की ये वीडियो जो है आपके आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि इसी एक वीडियो में जो है हम लोग The Reminder science के रसायन विज्ञान को पढ़ेंगे और इस पार्ट में जो है हम लोग चैप्टर फाइव, सिक्स और सेवन को पढ़ेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर हम लोग जो है चैप्टर फाइव में जो है पढ़ने वाले हैं केमिकल बॉन्डिंग यानी कि रासायनिक बंधन। उसके बाद हम लोग पढ़ने वाले हैं ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन यानी कि ऑक्सीकरण एवं अवकरण को पढ़ेंगे। उसके बाद जो है चैप्टर सेवन जो है इसमें, इस बुक में तो एसिड बेस एंड सॉल्ट है, ये तीनों को पढ़ेंगे यानी कि अम्ल भस्म और लवण को पढ़ने वाले हैं। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आपको मिल सके और आपको वीडियो खोजने की जरूरत ना पड़े। तो गाइस चलिए शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करके।
तो दोस्तों आज के इस पार्ट थर्ड में हम लोग केमिकल बॉन्डिंग यानी कि रासायनिक बंधन, उसके बाद जो है हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन यानी कि ऑक्सीकरण और अवकरण को पढ़ेंगे। उसके बाद थर्ड टॉपिक पढ़ेंगे हम लोग क्या, थर्ड टॉपिक पढ़ेंगे अम्ल भस्म और लवण को। तो ये तीन टॉपिक आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला जो टॉपिक हम लोग पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, रासायनिक बंधन। तो चलिए शुरू करते हैं रासायनिक बंधन को। तो पहला प्रश्न है, देखिए, धनायन तब बनता है जब क्या हो, परमाणु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा तब, या परमाणु इलेक्ट्रॉन खोएगा तब, या परमाणु पर बाहर से धनावेशित आता है तब, या परमाणु से प्रोटॉन बाहर निकल जाता है तब। तब धनायन यानी कि पॉजिटिव जो है तब बनेगा जब जो है परमाणु जो है इलेक्ट्रॉन खोएगा तब। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, ऋणात्मक तब बनता है जब क्या करेगा, परमाणु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा, या परमाणु इलेक्ट्रॉन खोएगा, या परमाणु पर बाहर से धनावेशित आता है तब, या परमाणु से प्रोटॉन बाहर निकल जाता है तब। तो ऋण आवेशित यानी कि माइनस जब है कब होगा तब ऋणावेशित, तो ऋण आवेशित जो है तब बनेगा जब परमाणु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा तब। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। यानी कि पॉजिटिव में मैंने क्या कहा कि इलेक्ट्रॉन खोएगा तब पॉजिटिव बनेगा, और ऋणात्मक कब बनेगा, परमाणु इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा तब। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, एक आयनिक बंधन बनता है जब क्या हो, संयोग करने वाले परमाणु इलेक्ट्रॉन प्राप्त करते हैं तब, या संयोग करने वाले परमाणु इलेक्ट्रॉन का त्याग करते हैं तब, या एक धातु तत्व का संयोग और अधातु तत्व से होता है तब, या दो धातु तत्व का परस्पर अभिक्रिया करते हैं तब। तो एक आयनिक बंधन जो है कब बनेगा, तो एक आयनिक बंधन जो है तब बनेगा जब एक धातु तत्व जो है संयोग अधातु तत्व से होता है तब। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, विद्युत संयोजक जो बंध बनेगा वो कब बनेगा? धनाविष्ट आयनों के बीच बनता है या ऋणाविष्ट आयनों के बीच बनता है या विपरीत आविष्ट आयनों के बीच बनता है या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विपरीत आविष्ट आयनों के बीच जो है संयोजक हो तभी जो है विद्युत संयोजक बंध बनता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, सहसंयोजकता में क्या होता है? क्या ये इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण करता है, यानी कि स्थानांतरण होता है, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है, या इलेक्ट्रॉनों के बराबर की साझेदारी होती है, या इलेक्ट्रॉन का ना स्थानांतरण होता है ना साझेदारी होती है। और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है इलेक्ट्रॉन का क्षय होता है तब। तो सहसंयोजक जो है तब होगा जब इलेक्ट्रॉनों की बराबर की साझेदारी होगी तब। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, प्रश्न देखिए, जब एक ही तत्व के दो परमाणु परस्पर संयोग करते हैं तो उनके बीच बंधन की प्रकृति कैसी होगी? क्या ये आयनिक होगी या सहसंयोजक होगी या ध्रुवीय सहसंयोजक होगी या अध्रुवीय सहसंयोजक होगी? तो जब एक ही तत्व के दो परमाणु परस्पर संयोग करते हैं तो उनके बीच जो है बंधन की प्रकृति कैसी होती है? तो उनके बीच जो है बंधन की प्रकृति जो है अध्रुवीय सहसंयोजक होती है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, मीथेन अणु में क्या होता है? तो मीथेन अणु में जो है क्या होगा? द्विसंयोजक बंधन होता है या त्रिसंयोजक बंधन होता है या एकल सहसंयोजक बंधन होता है या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मीथेन अणु में जो है क्या होता है? एकल संयोजक बंधन होता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, इथिलीन अणु की आकृति कैसी होती है? क्या यह एक रेखीय होती है या चतुष्फलकीय होती है या समत्रिकोणीय होती है या अष्टफलकीय होती है? तो एथिलीन अणु की आकृति जो है कैसी होती है? समतल त्रिकोणीय होती है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस यौगिक की आकृति चतुष्फलकीय होती है? पहला ऑप्शन दिया हुआ है अमोनिया, दूसरा दिया हुआ है कार्बन टेट्राक्लोराइड, दूसरा दिया हुआ है जल, चौथा दिया हुआ है एसिटिलीन। ये चार ऑप्शन आपको दिया हुआ है, आपको बताना है कि किस यौगिक की आकृति जो है चतुष्फलकीय होती है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कार्बन टेट्राक्लोराइड की जो है आकृति कैसी होती है? चतुष्फलकीय होती है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, सोडियम क्लोराइड में होता है क्या? तो सोडियम क्लोराइड में क्या होगा? सहसंयोजक बंधन होता है या उपसंयोजक बंधन होता है या विद्युत संयोजक बंधन होता है या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विद्युत संयोजक बंधन होता है सोडियम क्लोराइड में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, जब एक रासायनिक बंध बनता है तब क्या होता है? क्या यह ऊर्जा हमेशा अवशोषित होती है या ऊर्जा हमेशा निर्मुक्त होती है या या ऊर्जा जितनी अवशोषित होती है उससे अधिक निर्मुक्त होती है और ऊर्जा ना तो अवशोषित होती है और ना ही विमुक्त होती है। ये चार ऑप्शन आपको दिया हुआ है, आपको बताना है कि जब एक रासायनिक बंधन बनता है तब क्या होता है। तो जब एक रासायनिक बंधन बनता है तब क्या होता है? ऊर्जा हमेशा निर्मुक्त होती है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, रेखीय संरचना वाला अणु कौन है? तो रेखीय संरचना वाला अणु कौन है? सी ओ टू है या एन ओ टू है या एस ओ टू है या सिलिकॉन ऑक्साइड है।
यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड दिया हुआ है, नाइट्रोजन ऑक्साइड दिया हुआ है, सल्फर डाइऑक्साइड दिया हुआ है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड दिया हुआ है। ये किसका संरचना जो है रेखीय संरचना वाला अणु है, आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो क्या होता है, रेखीय संरचना वाला अणु होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, द्रवित सोडियम क्लोराइड विद्युत धारा का प्रवाह कर सकता है क्योंकि इसमें उपस्थित होता है क्या? तो इसमें क्या उपस्थित होता है, मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं या मुक्त आयन होते हैं या मुक्त अणु होते हैं या सोडियम तथा क्लोरीन के परमाणु होते हैं। ये चार ऑप्शन आपको दिया हुआ है, आपको बताना है कि द्रवित सोडियम क्लोराइड जो है विद्युत धारा का प्रभावित कर सकता है क्यों? क्योंकि इसमें जो है क्या उपस्थित होता है, इसमें जो है मुक्त आयन जो है उपस्थित होता है, इसीलिए जो है यह विद्युत धारा का प्रवाह कर सकता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, सहसंयोजी यौगिक का उदाहरण कौन है? क्या ये पोटेशियम क्लोराइड है या ये बेरियम ऑक्साइड है या या कैल्शियम हाइड्रोजन क्लोराइड है या कैल्शियम हाइड्रोजन क्लोराइड है या कैल्शियम हाइड्रोजन है। तो ये चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, आपको बताना है कि सहसंयोजी यौगिक का उदाहरण कौन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सहसंयोजी यौगिक का उदाहरण जो है कौन है, कैल्शियम हाइड्रोजन क्लोराइड है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। सहसंयोजी यौगिक का उदाहरण होता है कैल्शियम हाइड्रोजन क्लोराइड। अब हम लोग पढ़ेंगे टॉपिक नंबर दो, इसमें पढ़ेंगे हम लोग ऑक्सीडेशन और रिडक्शन यानी कि ऑक्सीकरण और अवकरण को पढ़ेंगे। तो पहला प्रश्न है, इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रकृति क्या कहलाती है? यानी कि इलेक्ट्रॉन अगर कोई त्यागेगा तो उसकी प्रकृति क्या कहलाती है? क्या यह कहलाती है ऑक्सीकरण या अवकरण या उत्प्रेरण या अभिप्रेरण? तो इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रकृति जो है क्या कहलाती है? तो इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रकृति जो है क्या कहलाएगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉन अगर कोई त्यागेगा तो उसका प्रकृति जो है कैसा होगा, वो होगा ऑक्सीकरण। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति क्या कहलाती है? क्या ये ऑक्सीकरण कहलाता है या अवकरण कहलाता है या उत्प्रेरण कहलाता है या अभिप्रेरक कहलाता है? तो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रकृति जो है क्या कहलाती है? यह कहलाती है अवकरण। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगर कोई इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है वो क्या कहलाएगा? अवकरण कहलाएगा। और कोई त्यागेगा तो क्या कहलाएगा? वो कहलाता है ऑक्सीकरण। नेक्स्ट है देखिए, विद्युत धनात्मक तत्वों में संयोग करने की प्रकृति को क्या कहते हैं? यानी कि विद्युत धनात्मक तत्वों के संयोग करने की क्रिया को क्या कहा जाता है? क्या ये ऑक्सीकरण कहलाता है या अवकरण कहलाता है या दहन कहलाता है या भंजक कहलाता है? तो विद्युत धनात्मक तत्वों के संयोग करने की क्रिया को जो है क्या कहते हैं? इसे कहते हैं अवकरण। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर ऐड हो जाएगा। अवकरण को बोलते हैं क्या? अवकरण को बोलते हैं रिडक्शन। तो ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर ऐड हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, विद्युत ऋणात्मक तत्वों या समूहों के संयोग करने की क्रिया क्या कहलाती है? तो ये कहलाएगी क्या? यह कहलाएगी ऑक्सीडेशन, यानी कि ऑक्सीकरण कहलाएगा। ऑप्शन नंबर ए जो है राइट हो जाएगा। अच्छा देखिए नेक्स्ट है ऑक्सीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें तत्वों की संयोजकता क्या होती है, घट जाती है या बढ़ जाती है या अपरिवर्तित रहती है या इनमें से कोई नहीं। तो ऑक्सीकरण की वह प्रक्रिया जिसमें तत्वों की संयोजकता जो है क्या होगी, वह बढ़ जाएगी। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए ऑक्सीकरण और अवकरण अभिक्रिया में क्या, ऑक्सीकरण और अवकरण अभिक्रिया में क्या होता है, परमाणु के कोर इलेक्ट्रॉन भाग लेते हैं या परमाणु के संयोजी इलेक्ट्रॉन भाग लेते हैं, या ऑप्शन सी दिया हुआ है, ठीक है, ऑप्शन सी दिया होता है क्या, परमाणु की पहली कक्षा में इलेक्ट्रॉन भाग लेते हैं, या चौथा दिया होगा क्या, परमाणु के नाभिक भाग लेते हैं। तो यहाँ पर जो है ऑक्सीकरण और अवकरण अभिक्रिया में क्या होता है, इसमें होता है परमाणु के संयोजी इलेक्ट्रॉन भाग लेते हैं। ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर राइट हो जाएगा। तो प्रश्न क्या था, ऑक्सीकरण और अवकरण अभिक्रिया में जो है क्या होता है, परमाणु के कोर इलेक्ट्रॉन भाग लेते हैं या परमाणु के संयोजी इलेक्ट्रॉन भाग लेते हैं या परमाणु की पहली कक्षा में के इलेक्ट्रॉन भाग लेते हैं या परमाणु के नाभिक भाग लेते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया था, परमाणु के संयोजी इलेक्ट्रॉन भाग लेते हैं। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट हो गया था सिक्स का। नेक्स्ट देखिए किसी भी अभिक्रिया में ऑक्सीकरण और अवकरण जो है क्या होता है, अलग अलग होते हैं या एक साथ होते हैं, या पहले ऑक्सीकरण होता है तब अवकरण होता है, या पहले अवकरण होता है तब ऑक्सीकरण होता है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा जो है देखिए किसी भी अभिक्रिया में ऑक्सीकरण और अवकरण जो है एक साथ होता है। ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए निम्नलिखित में कौन सा ऑक्सीकरण और अवकरण दोनों है। यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन आपको दिया हुआ है, आपको बताना है कि कौन जो है ऑक्सीकरण और अवकरण दोनों है। तो इसमें हो जाएगा देखिए एच टू ओ टू जो है ऑक्सीकरण और अवकरण दोनों है, यानी कि ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों होता है एच टू ओ टू में। नेक्स्ट देखिए निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ ऑक्सीकरण तथा अवकरण दोनों की तरह प्रयुक्त किया जाता है। क्या ये पदार्थ सोडियम थायोसल्फेट है या सोडियम नाइट्रेट है या सोडियम नाइट्राइट है या सोडियम सल्फाइड है। तो चार ऑप्शन आपको दिया हुआ है, आपको बताना है कि कौन सा पदार्थ जो है ऑक्सीकरण और तथा अवकरण दोनों की तरह प्रयुक्त किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सोडियम नाइट्रेट जो होता है, ठीक है, sodium nitrate option number C इसका राइट हो जाएगा। सोडियम नाइट्रेट जो है ऑक्सीकरण तथा अवकरण दोनों की तरह प्रयुक्त किया जाता है। नेक्स्ट देखिए हाइड्रोजन के जलने से संबंधित प्रक्रिया क्या कहलाती है, जलयोजन कहलाता है या अवकरण कहलाता है या ऑक्सीकरण कहलाता है या हाइड्रोजनीकरण कहलाता है। तो हाइड्रोजन को जब जलने के संबंध प्रक्रिया है होता है तो उसको क्या कहते हैं, ऑक्सीकरण कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए लोहे पर जो जंग लगने का कारण जो है किसका उदाहरण होता है, ऑक्सीकरण का या अवकरण का या बहुलीकरण का या जस्तीकरण का। नेक्स्ट देखिए एफ ई प्लस की F E plus plus ion के रूपांतरण की प्रक्रिया जो है क्या कहलाएगी, यानी कि एफ ई प्लस से एफ ई प्लस प्लस के रूपांतरण की प्रक्रिया जो है क्या कहलाएगी, ऑक्सीकरण कहलाएगी या अवकरण कहलाएगी या आयनन कहलाएगी या नाभिकरण या नाभिकीय क्रिया कहलाएगी। ये चार ऑप्शन आपको दिया हुआ है, आपको बताना है कि एफ ई प्लस आयन से एफ ई प्लस प्लस हो जाए तो यह रूपांतरण की प्रक्रिया क्या कहलाएगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑक्सीकरण कहलाएगी। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए K two M N O four में एम एन की अपचयन अवस्था यानी कि ऑक्सीडेशन स्टेज क्या है? क्या इसमें प्लस टू हो रहा है या प्लस सेवन हो रहा है या माइनस टू हो रहा है या प्लस सिक्स हो रहा है एम एन में? तो यहाँ पर देखिए K two M N O four में जो है एम एन की उपचयन यानी कि अवस्था ऑक्सीडेशन स्टेज जो है क्या है, इसकी राइट आंसर हो जाएगी प्लस सिक्स जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। उपचयन अवस्था कितना होता है एम एन का, प्लस सिक्स होता है। नेक्स्ट देखिए के टू सी, नेक्स्ट है देखिए K two C R two O seven में सी आर की ऑक्सीकरण अवस्था क्या है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्लस सिक्स यहाँ पर जो है ऑक्सीकरण अवस्था है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए के एम एन ओ फोर में एम एन की उपचयन अवस्था यानी कि ऑक्सीडेशन स्टेज क्या है, प्लस टू आयन हो रहा है या माइनस टू हो रहा है या माइनस सेवन हो या, या प्लस सेवन हो रहा है। तो के एम एन ओ फोर में जो है एम एन की उपचयन अवस्था क्या हो रही है, प्लस सेवन हो रही है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए निम्नलिखित में से कौन सी हेक्सा साइनोफेरेट आयन यानी कि F E C N six का होल फोर में लोहे की यानी कि एफ ई की ऑक्सीकरण संख्या कितनी है, प्लस टू है या प्लस थ्री है या प्लस फोर है या माइनस टू है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्लस टू। यहाँ पर जो है एफ ई की ऑक्सीकरण संख्या है, लोहे की संख्या कितनी है ऑक्सीकरण की, प्लस टू है। नेक्स्ट देखिए निम्नलिखित रासायनिक तत्वों में से किस एक तत्व की अपने सभी यौगिकों में ऑक्सीकरण अवस्था समान होती है, क्या ये कार्बन होती है या फ्लोरीन होती है या हाइड्रोजन होती है या ऑक्सीजन होती है। तो यहाँ पर देखिए कौन सा तत्व जो है इसका रासायनिक तत्व किसी एक तत्व की अपने सभी यौगिक के ऑक्सीकरण अवस्था समान होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्लोरीन की संख्या जो है ऑक्सीडेशन संख्या जो है समान होती है। ऑप्शन नंबर बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है oxalic acid H two C two O four में कार्बन की ऑक्सीकरण संख्या कितनी है, प्लस फोर है, प्लस टू है, प्लस थ्री है या प्लस वन है। तो ऑक्सैलिक एसिड में जो है कार्बन की संख्या यानी कि कार्बन की ऑक्सीकरण संख्या कितनी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसकी संख्या जो है प्लस थ्री है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है N O two S O two O three में सल्फर की ऑक्सीकरण संख्या कितनी है, तो sodium two sulphur two oxygen three, इसमें सल्फर की ऑक्सीकरण संख्या कितनी होगी, प्लस टू होगी या माइनस टू होगी या प्लस थ्री होगी या प्लस फोर होगी। तो इसमें जो है सल्फर की ऑक्सीकरण संख्या कितनी होगी, प्लस टू होगी। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अब हम लोग पढ़ेंगे टॉपिक नंबर थ्री, अम्ल भस्म और लवण, यानी कि एसिड बेस एंड सॉल्ट को पढ़ेंगे। तो पहला प्रश्न बनता है अम्ल भस्म और लवण से कि अम्ल वह पदार्थ है जो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है या इलेक्ट्रॉन प्रदान करता है या प्रोटॉन देता है या ओ एच माइनस आयन देता है। तो अम्ल वह पदार्थ है जो क्या करता है, प्रोटॉन देता है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नहीं देखिए, क्षार वह पदार्थ है जो क्या करेगा, वो प्रोटॉन देता है या प्रोटॉन ग्रहण करता है या इलेक्ट्रॉन देता है या इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करता है। तो क्षार वह पदार्थ है जो क्या करता है, प्रोटॉन ग्रहण करता है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, अम्ल व क्षार की अभिक्रिया के फलस्वरूप बने पदार्थ को क्या कहते हैं, यानी कि अम्ल और क्षारों की अभिक्रिया से बनने के बाद जो पदार्थ बनेगा वो क्या कहलाएगा, वो अम्ल कहलाएगा या लवण कहलाएगा या भस्म कहलाएगा या अल्कोहल कहलाएगा। तो अम्ल और क्षार की अभिक्रिया के फलस्वरूप जो पदार्थ बनेगा वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है लवण यानी कि नमक। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, अम्ल और क्षार की परीक्षण के लिए किसका उपयोग किया जाता है, क्या ये लिटमस पत्र का उपयोग किया जाता है या कोबाल्ट पत्र का या अमोनिया पत्र का या इनमें से कोई नहीं। तो अम्ल एवं क्षार की परीक्षण के लिए जो है किसका उपयोग किया जाता है, तो लिटमस पत्र का उपयोग करते हैं अम्ल और क्षार के परीक्षण करने के लिए, ठीक है। यानी कि अम्ल और क्षार का अगर हम लोग पहचानना चाहें तो कैसे पहचानेंगे, तो लिटमस पत्र के द्वारा जो है अम्ल और क्षार को परीक्षण कर सकते हैं हम लोग। नेक्स्ट है देखिए, नेक्स्ट है नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है कौन, अम्ल कर देगा या भस्म कर देगा या क्षार कर देगा या लवण कर देगा। तो नीले लिटमस पत्र को जो है कौन लाल कर देता है, तो यह लाल कर देता है अम्ल। ऑप्शन नंबर जो है ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये सभी जितने प्रश्न आपको देखने को मिल रहे हैं ये सब जो है प्रीवियस ईयर जो है एग्ज़ाम में पूछे गए प्रश्न हैं। तो दोस्तों ये सब तो आपको याद रहना ही चाहिए था। तो यहाँ पे जो है देखिए एक से दो बार अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो आपको जो है ये याद हो जाएगा पूरा कंठस्थ और आपसे जो है प्रश्न नहीं छूटेगा, क्योंकि ये सब जो है डायरेक्ट प्रश्न बनते हैं यहाँ से एग्जाम में। तो देखिए नेक्स्ट प्रश्न को, लाल लिटमस पत्र को नीला कौन कर देता है, क्या ये अम्ल करता है या क्षार करता है या लवण करता है या इनमें से कोई नहीं। तो लाल लिटमस पत्र को जो है कौन नीला कर देगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्षार कर देगा। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, जल में घुलनशील भस्म को क्या कहते हैं, तो जल में जो घुलनशील भस्म होते हैं उसको क्या कहेंगे, अम्ल कहेंगे या क्षार कहेंगे या लवण कहेंगे या इनमें से कोई नहीं। तो जल में घुलनशील भस्म को जो है क्या कहते हैं, तो जल में घुलनशील भस्म को जो है हम लोग क्षार कहते हैं। ऑप्शन नंबर जो बी है यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, सभी अम्ल जो है जल में घुलकर प्रदान करते हैं क्या, ओ एच माइनस आयन या एच प्लस आयन या इलेक्ट्रॉन या न्यूट्रॉन। तो सभी अम्ल जो है जल में घुलकर क्या प्रदान करेंगे, तो सभी अम्ल जो है जल में घुलकर जो है एच प्लस आयन जो है प्रदान करते हैं। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए, भस्मों का स्वाद कैसा होता है? तो भस्म कैसा होता है? खारा होता है या खट्टा होता है या मीठा होता है या स्वादहीन होता है? तो भस्म जो है कैसा होता है? भस्म जो है खारा होता है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, भस्म के जलीय घोल में कौन सा आयन होता है? H प्लस होता है या H माइनस होता है या ओ एच माइनस होता है या ओ एच प्लस आयन होता है? तो भस्मों के जलीय घोल में जो है ओ एच माइनस आयन होता है। ऑप्शन नंबर सी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, सभी लवण होते हैं, कैसे होते हैं लवण, यानी कि सॉल्ट जो है कैसा होता है ये बताना है। तो सॉल्ट क्या ये विद्युत अनपघटे होता है या विद्युत अपघटे होता है या अस्थायी घट अपघटे होता है या उदासीन होता है? ये चार ऑप्शन आपको दिया हुआ है, आपको बताना है कि लवण कैसे होते हैं। तो वे लवण जो है विद्युत अपघटे होता है। ऑप्शन नंबर बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, पीएच मान का निर्धारण किसने किया था? क्या ये लेवोजियर ने किया था या प्रिस्टले ने किया था या कैवेंडिश ने किया था या सोरेनसन ने किया था? तो पीएच मान का निर्धारण जो है किसने किया था? तो पीएच मान का जो निर्धारण है इसको किया था निर्धारण सोरेनसन ने किया था। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, शुद्ध जल में हाइड्रोजन आयन सांद्रता का मान जो है कितना होता है? दस से पावर माइनस सेवन होता है या दस से पावर माइनस फाइव होता है या दस से पावर माइनस दस होता है या दस से पावर माइनस चौदह होता है। देखिए यहाँ पर जो माइनस सेवन है ये इसको कैसे ले सकते हैं हम लोग? तो एक बाई दस पे पावर घात जो है सात हो सकता है, ठीक है। मतलब इसको ये माइनस का मतलब ये होता है, ठीक है, माइनस पाँच तो माइनस यहाँ पर पाँच हो जाएगा, ठीक है, पावर यहाँ पाँच हो जाएगा, चौदह तो चौदह यहाँ पर पावर हो जाएगा, यानी कि इसका जो है ये रूप है, ठीक है। यहाँ पर जो पावर है, पावर के जगह पे हम कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है, सात दस पाँच चौदह कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसको इस तरह से निरूपित किया जाता है, ठीक है। तो इसीलिए जो है इसका घात जो है माइनस में दिया हुआ है। देखिए, शुद्ध जल में हाइड्रोजन आयन सांद्रता का मान जो है कैसा होगा ये बताना है। तो शुद्ध जल में हाइड्रोजन आयन का जो है सांद्रता का मान जो है कितना होता है? दस से पावर माइनस सेवन होता है, यानी कि एक बाय दस पे पावर सात होगा। ऑप्शन नंबर जो है ए जो है यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, अम्लीय घोल का पीएच मान कितना होगा? या सात होगा या सात से कम होगा या सात से अधिक होगा या इनमें से कोई नहीं। जो अम्ल होता है वो क्या होता है, उसका घोल जो है उसका पीएच मान सात से कम होता है। ऑप्शन नंबर बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, क्षारीय घोल का पीएच मान कितना होता है? तो अम्ल का पीएच मान कितना हुआ? सात से कम। तो क्षार का जो है पीएच मान कितना होगा? सात से अधिक होगा। ऑप्शन नंबर बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, उदासीन घोल का पीएच मान कितना होगा? तो उदासीन जो होगा वो उसका पीएच कितना होगा? सात होगा, यानी कि न्यूट्रल होगा तो कितना होगा? सात होगा। और क्षारीय होगा तो क्या होगा? सात से अधिक होगा। और अम्लीय होगा तो क्या होगा? सात से कम होगा। ये तीनों याद रखिएगा, तो आपका पीएच स्केल से मान चल जाएगा मान। अगर सात से कम होता है तो क्या होता है? अम्ल होगा। सात से अधिक होगा तो क्या होगा? क्षारीय होगा। और सात रहेगा तो क्या होगा? उदासीन होगा।
नेक्स्ट देखिए, सभी अम्ल धातुओं से प्रतिक्रिया कर कौन सी गैस निकालते हैं? हाइड्रोजन गैस, नाइट्रोजन गैस या ऑक्सीजन गैस या क्लोरीन गैस निकालते हैं। तो सभी अम्ल जो है धातुओं से प्रतिक्रिया करके वो कौन सी गैस निकालेंगे? तो जितने भी अम्ल होते हैं वो धातु से अगर प्रक्रिया कराया जाए उसको तो क्या निकालेंगे? हाइड्रोजन निकालेंगे। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, किसी एक सामान्य व्यक्ति के रक्त का पीएच स्तर क्या होता है? यानी कि अगर कोई भी सामान्य व्यक्ति है, जो नॉर्मल व्यक्ति है, उसके रक्त का पीएच स्तर कितना होना चाहिए? क्या ये 4.5 से 4.5 रहता है या 6.45 से 6.55 रहता है या, या ये 7.35 से लेकर के 7.45 तक रहता है या 8.25 से लेकर के 8.35 तक रहता है। तो सामान्य व्यक्ति का रक्त का पीएच स्तर क्या होता है? तो सामान्य व्यक्ति का जो रक्त का पीएच स्तर होता है वो कितना होता है? 7.35 से लेकर के 7.45 तक रहता है। ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, दूध का पीएच मान जो हम लोग दूध पीते हैं उसका पीएच मान जो है कितना होता है? तो दूध का पीएच मान जो है कितना होता है? 6.66 होता है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए, जो लवण अम्लीय हाइड्रोजन परमाणु या हाइड्रोक्लोरिन आयन से मुक्त रहते हैं क्या कहलाते हैं? क्या ये सामान्य लवण कहलाते हैं या अम्ल लवण कहलाते हैं या भास्मिक लवण कहलाते हैं या मिश्रित लवण कहलाते हैं? तो जो लवण अम्लीय हाइड्रोजन परमाणु या हाइड्रोक्लोरिक आयन से मुक्त रहते हैं वो क्या कहलाएंगे? तो यह कहलाएंगे सामान्य लवण कहलाएंगे। ऑप्शन नंबर ए जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, मोहर लवण यानी कि मोहर सॉल्ट क्या है? क्या ये सरल लवण है या संकर लवण है या द्विक लवण है या जटिल लवण है? तो मोहर लवण क्या होता है? मोहर लवण जो है द्विक लवण होता है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए, पीएच मूल्यांकन दर्शाता है क्या? पहला ऑप्शन दिया हुआ है नेगेटिव से फोटो बनाने के काम में लाए जाने वाले रसायन की गुणवत्ता को दर्शाता है पीएच मूल्यांकन, या किसी घोल के अम्लीय व क्षारीय होने का मूल्यांकन दर्शाता है, या भूकंप की तीव्रता का मूल्यांकन दर्शाता है, या दूध की शुद्धता का मूल्यांकन दर्शाता है। तो पीएच मूल्यांकन क्या दर्शाएगा? तो पीएच मूल्यांकन क्या दर्शाता है कि वो घोल जो है अम्लीय है या क्षारीय है, यह दर्शाता है ना। तो ऑप्शन नंबर बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी पीएच का मूल्यांकन दर्शाता है क्या? किसी भी घोल के अम्लीय व क्षारीय होने की मूल्यांकन को। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब अगर नहीं किए हैं अगर आप लोग, ठीक है, अगर आप लोगों ने पहली बार विजिट किया है तो सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो गाइस चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू।